नमस्कार, नमस्ते, राधे राधे मित्रों, target with Parth में आप सभी का स्वागत और अभिनंदन है। घटना सार मैगजीन को कंप्लीट करने के बाद अब हम लोग घटना चक्र की आंख वाली दृष्टि को कंप्लीट कर रहे हैं। सभी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को आसान भाषा में और एक दूसरे से जोड़कर हम लोग तैयार करेंगे ताकि आसानी से हमको याद रह जाएं। तो इसी के साथ, इसी वीडियो के साथ हम लोगों का अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम कंप्लीट हो जाएगा। और आप सभी जान रहे होंगे कि आपका सेंटर कहाँ है, क्योंकि आयोग ने मैसेज के माध्यम से लोगों को अवगत कराया है। जिन लोगों को नहीं पता लग पाया है, संभवतः आज एडमिट कार्ड डाउनलोड करके वो लोग जान जाएंगे। तो एकदम संवेदनशील समय है, रपटा की तैयारी कीजिए, चीज़ों को रिवाइज करिए तेज़ी के साथ और समझने पे कम फोकस करिए, रटने पे ज़्यादा फोकस करिए। पता लगा कि कोई चीज़ गलत मिल गई, उसकी तह में घुसे चले घुसे चले जा रहे हैं, राइट माइनिंग कर रहे हैं उसकी, तो इससे बचिएगा। जो जहाँ मिल जाए बस उसको रटा छोड़ा। विश्व प्रतिभा रैंकिंग, वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग दोस्तों, इसको जारी कौन करता है? आईएमडी जारी करता है। इसमें स्विट्जरलैंड को पहला स्थान प्राप्त हुआ है और भारत को छप्पनवा स्थान प्राप्त हुआ है। भारत में छप्पन इंच के सीने वाली सरकार है, ठीक है, टैलेंटेड सरकार है, तो टैलेंट रैंकिंग में जो है भारत को छप्पनवीं रैंक भी मिली है। इस तरह से जोड़ के याद रखिएगा। सर्वश्रेष्ठ देशों की रैंकिंग में दोस्तों स्विट्जरलैंड को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। ये नहीं पूछा जाएगा कि जारी किसने की ये रैंकिंग। और भारत को तीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, याद रखिएगा। अधिकतर लक्ष्य जो है वो 2030 तक रखे गए हैं, ठीक है, तो 2030 को जो है सर्वश्रेष्ठ देश से जोड़ के याद रखिएगा। 2030 तक जो है हम लोग भी सर्वश्रेष्ठ देशों की श्रेणी में गिने जाने लगेंगे। तो ऐसे जोड़ के इसको याद रखिएगा कि भारत की रैंकिंग जो है वो तीसवीं है, भारत की रैंक जो है वो तीसवीं है। विश्व की दस सबसे बड़ी इकोनॉमीज जो हैं एक लिस्ट जारी की है, किसने? फोर्ब्स मैगजीन के द्वारा जारी की गई है। और जीडीपी के आधार पर जो है भारत को पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था घोषित किया गया है। इनका क्रम भी याद रखिएगा, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, ये क्रम याद रखिएगा। पहले स्थान पर यूएसए है, दूसरे स्थान पर चीन, तीसरे स्थान पर जर्मनी, चौथे स्थान पर जापान और पांचवें स्थान पर भारत। भारत ने यूके को पीछे छोड़ा है। भारत की जो जीडीपी वृद्धि दर है उसको भी याद रखना है, लगभग छः परसेंट, मतलब पाँच पॉइंट नौ परसेंट। और जो भारत की जीडीपी है जो बिलियन में दी गई है तो सैंतीस सौ तीस बिलियन डॉलर भारत की जीडीपी है। प्रति व्यक्ति जीडीपी कितनी हो रही है तो दो पॉइंट छः एक जो डॉलर में है दोस्तों, दो पॉइंट छः एक है, याद रखिएगा। तो कुछ याद रहे या ना रहे, बस ये जरूर याद रखिएगा कि सैंतीस सौ तीस बिलियन डॉलर है और उसकी जो वृद्धि दर है वो पाँच पॉइंट नौ है। और ये क्रम याद रखिएगा एक से लेकर पाँच तक।
अन्य जो एक फैक्ट आपको याद रखना है, ग्यारहवां स्थान रूस को प्राप्त हुआ है, टॉप टेन में रूस शामिल नहीं है। और कुछ ऐसे देश हैं जिनकी ग्रोथ रेट निगेटिव रही है, उनको भी याद रखना है। कौन है? एक तो जर्मनी है और दूसरा यूके। यूके को पीछे छोड़ के हमने पांचवा स्थान प्राप्त हुआ, प्राप्त किया है, लेकिन जर्मनी जो है निगेटिव ग्रोथ रेट के साथ जो है चौथे स्थान पे है। देखिए ये चौथे तीसरे स्थान पर है, याद रखिएगा। जॉर्जिया दोस्तों अमेरिका का एक प्रांत है, इसने अक्टूबर महीने को जो है हिंदू विरासत माह घोषित किया है, याद रखिएगा। जॉर्जिया प्रांत में जो भारतीय मूल के हिंदू हैं उनको प्रसन्न करने के लिए अक्टूबर महीने को जो है इसने हिंदू विरासत मंथ के रूप में घोषित किया है। इसके साथ ही जॉर्जिया ने हिंदू फोबिया की निंदा करते हुए एक ऐतिहासिक प्रस्ताव पारित किया था। हिंदू फोबिया मतलब एक ऐसी धारणा जिसमें लोगों को हिंदुओं से डर लगने लगे, तो इसी धारणा के खिलाफ जॉर्जिया ने एक प्रस्ताव पारित किया था, याद रखिएगा। अक्टूबर को ही क्यों चुना है? क्योंकि इस महीने में हिंदुओं के विशेष त्यौहार नवरात्रि, दशहरा, गांधी जयंती, ये सब चीज़ें जो हैं इसी महीने में आती हैं। वैश्विक शांति सूचकांक मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ग्लोबल पीस इंडेक्स जारी कौन करता है? तो यहाँ पर पीस की बात हो रही है तो Institute for Economics and Peace, देखिए इसके नाम में भी पीस जुड़ा हुआ है, तो Institute for Economics and Peace इसको जारी करती है। और जहाँ शांति भंग होती है वहाँ क्या होता है? आतंकवाद। तो आतंकवादी, आतंकवाद सूचकांक जो है ग्लोबल वैश्विक आतंकवाद सूचकांक जो है उसको भी यही संस्थान जारी करता है। कौन? इकोनॉमिक्स एंड पीस, याद रखिएगा। ये जो है सिडनी का एक संस्थान है, ये भी आपको याद रखना है। कुल एक सौ तिरसठ देशों को इसमें रखा गया है। पहला स्थान आइसलैंड को प्राप्त, प्राप्त हुआ है। आइसलैंड मतलब बर्फ का लैंड, बर्फ होती है तो बर्फ जमी रहती है, तो यहाँ के लोग जमे रहते हैं, ठीक है। जमे रहने का मतलब क्या है? शांत हैं। तो आइसलैंड सर्वाधिक शांत है, पहले स्थान पे है। और जहाँ आतंकवाद होगा वहीं हलचल होगी। तो आतंकवाद कहाँ है दोस्तों? अफगानिस्तान में, क्योंकि यहाँ पर जो चरमपंथी आतंकवादी संगठन तालिबान है उसका शासन है। तो तालिबान जो है वो सबसे नीचे है। भारत को चौथा स्थान प्राप्त हुआ है, भारत को एक सौ छब्बीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, ये भी याद रखिएगा। भूटान दक्षिण एशिया का सर्वाधिक शांतिपूर्ण देश बना है, याद रखिएगा। इसकी रैंक जो है वो सत्रहवीं है। ऊर्जा संक्रमण सूचकांक की बात करें तो इसको कौन जारी करता है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी करता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जारी करता कौन जारी करता है? World Economic Forum. World Economic Forum एक रिपोर्ट और जारी करता है, उसका नाम है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट, उसको हम लोग आगे देखेंगे। तो ये दो रिपोर्ट जो है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी करता है। तो ऊर्जा संक्रमण सूचकांक जो है दोस्तों उन देशों को इसमें शामिल किया गया है जो ऊर्जा प्रणालियों के प्रदर्शन और ऊर्जा संक्रमण के लिए ज़्यादा तैयार रहते हैं, मतलब एक प्रारूप से दूसरे प्रारूप को अपनाने में तत्पर हैं, ऐसे देशों को शामिल किया गया है। तो इसमें स्वीडन को पहला स्थान प्राप्त हुआ है और भारत को जो है वो सड़सठवां स्थान प्राप्त हुआ है, याद रखिएगा।
सतत विकास रिपोर्ट की बात करें, सतत विकास दोस्तों सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ऐसा विकास, विकास की वह प्रक्रिया जिसमें संसाधनों का इस्तेमाल हमारी आगे आने वाली पीढ़ी के हितों को ध्यान में रखते हुए किया जाता है, सतत विकास कही जाती है। तो 2015 में सतत विकास के लिए 2030 एजेंडा 2030 जो है वो अंगीकृत किया गया, जिसमें 17 SDG sustainable development goals जो हैं वो निर्धारित किए गए। इनकी संख्या याद रखिएगा। और उपलक्ष्य कितने हैं तो वो एक सौ उनहत्तर, जिन्हें 2030 तक प्राप्त किया जाना है। तो ये तो हो गई सतत विकास एसडीजीज की बात, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात। और मेन करंट यहाँ से शुरू होता है, सतत विकास रिपोर्ट जारी कौन करता है? तो जहाँ सस्टेनेबल डेवलपमेंट इसके नाम में है, वहीं इसका जो जारी करता समूह है वो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट सोल्यूशन नेटवर्क, ये इसको जारी करता है। तो कुल एक सौ छियासठ देश इसमें शामिल थे। और इस रिपोर्ट का शीर्षक क्या था? तो इम्प्लीमेंटिंग दी एसडीजी। फिनलैंड पहले स्थान पे है, दक्षिण सूडान सबसे नीचे है, भारत का स्थान एक सौ बारहवां है। फिनलैंड पहले स्थान पे याद रखिएगा। दक्षिण सूडान की राजधानी क्या है दोस्तों? दक्षिण सूडान की राजधानी है जूबा। और एक और सूडान है उत्तरी सूडान, उसकी राजधानी क्या है? खार्तूम। दोनों अफ्रीकी देश हैं, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, ब्रिक्स देशों में रूस को सबसे ऊपर स्थान प्राप्त हुआ है। अब यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स की बात करते हैं तो आपको पहले बता दूं कि क्यूएस एक तो संस्था है क्यूएस, वो जारी करती है यूनिवर्सिटी की रैंकिंग्स एशिया के मामले में और वर्ल्ड के मामले में। ऐसे ही टाइम्स जो मैगजीन है वो भी एशिया के मामले में और वर्ल्ड के मामले में जारी करती है। तो एशिया की जो क्यूएस यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग है वो हम लोग पहले कंप्लीट कर चुके हैं, उसमें पेकिंग यूनिवर्सिटी चाइना की वो पहले स्थान पे है। भारत का कौन सा संस्थान, भारत की सभी भारत की कौन सी यूनिवर्सिटी सभी यूनिवर्सिटियों में सबसे ऊपर है, वो है आईआईटी बॉम्बे यूनिवर्सिटी या संस्थान। तो ये हो गई क्यूएस एशिया की बात। अब यहीं पर क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग की बात की गई है तो पहले स्थान पर Massachusetts Institute of Technology MIT America की है वर्ल्ड लेवल पर। भारत का शीर्ष संस्थान कौन सा है? तो आईआईटी बॉम्बे। तो जो क्यूएस रैंकिंग है दोस्तों, चाहे एशिया की हो चाहे वर्ल्ड की, दोनों में वर्ल्ड लेवल पर, दोनों में भारत का कौन सा संस्थान टॉप पर है? तो आईआईटी बॉम्बे, याद रखिएगा। और एशिया वाले में पेकिंग यूनिवर्सिटी और वर्ल्ड लेवल पर एमआईटी अमेरिका। अब बात करते हैं टाइम्स हायर एजुकेशन जो जारी करता है रैंकिंग, तो एशिया के मामले में दोस्तों जारी की है टाइम्स ने, उसमें सिंघुआ यूनिवर्सिटी चीन की है, उसको पहला स्थान प्राप्त हुआ है। सिंघुआ यूनिवर्सिटी को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। और भारत का IISc Bengaluru, Indian Institute of Science, Bharat के सभी संस्थानों में एकदम ऊपर है, याद रखिएगा। तो ये तो हो गई यहाँ पर बात एशिया के मामले में, अब जो टाइम्स हायर एजुकेशन है वो वर्ल्ड लेवल पर भी यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग जारी करता है। उसमें कौन है दोस्तों? ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी कहाँ की है दोस्तों? यूके की है, इसको पहला स्थान प्राप्त हुआ है। भारत में पहला स्थान किसे प्राप्त हुआ है? आईआईएससी बेंगलुरु को। तो इन दोनों, चाहे क्यूएस की हो चाहे टाइम्स हायर एजुकेशन की, दोनों ही संस्थाओं की जो चार रैंकिंग हैं उनमें भारत के शीर्ष संस्थान सेम हैं दोनों ही रैंकिंग में, चाहे यूनिवर्सिटी की हो चाहे एशिया की। आईआईटी बॉम्बे यूनिवर्सिटी रैंकिंग में और एशिया में दोनों में ऊपर है। वहीं टाइम टाइम्स की बात करें तो उसमें I I I I S C Bengaluru top पर है भारत के मामले में। बाकी एशिया और वर्ल्ड के मामले में अलग अलग संस्थान है। तो इस तरह से दिमाग में बिठा लीजिएगा तो भूलेंगे नहीं। Cost of living city ranking Mercer एक संस्था है, उसने जारी की और न्यूयॉर्क शहर की जो कीमतें हैं, ठीक है, वहाँ पर सर्वाइव करने के लिए जो कीमतें हैं, रहने के लिए जो कीमतें हैं, उनको बेस बनाकर जो है रैंक जारी की गई और सबसे महंगा शहर जो है रहने के लिए हांगकांग घोषित किया गया है, जो कि पहले स्थान पर है। दस सबसे महंगे शहरों में दो शहर हांगकांग और सिंगापुर एशिया के हैं और दो सबसे सस्ते शहर कौन से हैं दोस्तों? कराची और इस्लामाबाद। भारत का सबसे सस्ता शहर कौन सा है? मुंबई। तो ये तो हो गई मर्सर के द्वारा जारी रैंक रैंकिंग। अब बात करते हैं world wide cost of living, जिसको आई ई आई यू जारी करता है। उसके अनुसार सबसे महंगे शहर कौन से? सिंगापुर और ज्यूरिख, जो कि स्विट्जरलैंड का है। ये दोनों संयुक्त रूप से सबसे महंगे शहर हैं, याद रखिएगा। महंगा वाला जरूर याद रखिएगा, सस्ता भले आप भूल जाएं। दमिश्क जो है हमेशा की तरह विश्व का सबसे सस्ता शहर है। अब तीसरी, भारत में दोस्तों कौन से दो शहर शामिल हैं? तो चेन्नई और अहमदाबाद, ये भी याद रखिएगा। इनकी रैंक आप छोड़ दीजिएगा, केवल नाम याद रखिएगा। ग्लोबल लिवेबिलिटी सूचकांक, ये तो हो गई कास्ट ऑफ लिविंग, दोनों रैंक जो है कास्ट ऑफ लिविंग से संबंधित हो गई, रहने के दौरान कितना खर्चा आता है उस आधार पर रैंकिंग जो है वो निर्धारित की गई थी। और अब जो है लिवेबिलिटी सूचकांक, रहने योग्य, यहाँ पर महंगाई की बात नहीं हो रही है, जहाँ पर कई चीज़ें जो है लोगों के रहने के अनुकूल हैं उस आधार पर रैंकिंग जारी की गई है। किसके द्वारा? E I U, economic intelligence unit. तो वियना जो है ऑस्ट्रिया की राजधानी है, ये लगातार दूसरे वर्ष शीर्ष स्थान पर बना हुआ है, मतलब सबसे रहने योग्य शहर जो है वो वियना है। और सबसे कम रहने योग्य कौन सा है? दमिश्क, क्योंकि यहाँ पर अशांति और संघर्ष भरा हुआ है। तो दमिश्क, चाहे देखिए ई आई यू की दो रैंकिंग हैं, एक तो कास्ट ऑफ लिविंग और दूसरा दूसरी जो है वो लिवेबिलिटी इंडेक्स, ये दोनों ई आई यू की हैं। तो इनमें देखिए सबसे सस्ता यहाँ पर दमिश्क है, वहीं लिवेबिलिटी इंडेक्स में भी दमिश्क जो है वो सबसे कम रहने योग्य है, दोनों सेम हैं, याद रखिएगा। भारत में रहने योग्य शहर कौन सा है? नई दिल्ली।
और मुंबई दोनों संयुक्त रूप से हैं। ठीक है, भारत का जो आम नागरिक है, जो महत्वाकांक्षी है, वो क्या करता है, नई दिल्ली और मुंबई की ओर भागता है। तो वैसे ही इनको रहने योग्य शहर माना जाता है। वो अलग बात है कि पॉल्यूशन ज़्यादा है, लेकिन आम आदमी जो है वो इनको प्राथमिकता में रखता है। इसीलिए गाने भी बने हैं, ये है बम्बई नगरिया तू देख बबुआ। वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक ग्लोबल जेंडर गैप, यहाँ पर रिपोर्ट की बात की गई है। कौन जारी करता है? World economic forum. इसमें चार आयाम जो हैं वो शामिल किए जाते हैं, ये भी याद रखिएगा। आर्थिक भागीदारी, शिक्षा, स्वास्थ्य और राजनीतिक सशक्तिकरण। तो कुल 146 देशों में आइसलैंड जो है वो पहले स्थान पे है। ठीक है, महिलाओं लैंगिक अंतराल की बात करें, लैंगिक अंतराल मतलब महिला और पुरुष के बीच जो अंतराल, जो अंतर करने की भावना है वही लैंगिक अंतराल कही जाती है। तो आइसलैंड जमा हुआ है, बर्फ का लैंड है, तो ये स्त्री और पुरुष दोनों को समान नज़र से देखता है, चाहे इसके सामने कोई आ जाए इस पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो ये क्या है, लैंगिक समानता की नज़र से दोनों को देखता है। तो लैंगिक समानता जो है, लैंगिक अंतराल यहाँ सबसे कम होगा। तो आइसलैंड पहले स्थान पे होगा। भारत जो है 127वें स्थान पे है, याद रखिएगा। पिछली बार 135वें स्थान पे था, लेकिन इस बार इसमें सुधार दर्ज किया गया है। तो महिलाओं पर निबंध लिखते वक्त आप इस आंकड़े का इस्तेमाल कर सकते हैं कि भारत ने जो है पिछले वर्ष की तुलना में सुधार दर्ज किया है। भारत ने चौंसठ परसेंट जो है लैंगिक अंतराल को समाप्त कर दिया है, याद रखिएगा। आईएमडी विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता रैंकिंग या ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स, आपको पहले ही बता चुका हूं कि भारत को इसमें चालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स और इनोवेशन इंडेक्स। ठीक है, जहां कंपटीशन होगा वहीं इनोवेशन होगा। तो दोनों ही मामलों में भारत को चालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, ये आपको पहले ही बता चुका हूं। तो ये स्कोर याद रखिएगा, चालीसवां स्थान भारत को इसमें प्राप्त हुआ है। सीरिया की बात करें दोस्तों तो अरब लीग में पुनः शामिल हो गया है। अरब लीग में दोस्तों मध्य पूर्व जो एशिया है उसके देश और अफ्रीका के कुछ देश जो हैं शामिल हैं। अंतर सरकारी इंटर गवर्नमेंटल एक संगठन है। अरब लीग ने सीरिया को पुनः संगठन में शामिल कर लिया है, इसलिए ये चर्चा में है। सीरिया की राजधानी है दमिश्क, याद रखिएगा। बारह वर्ष बाद इसको शामिल किया है, इससे पहले 2011 में इसको निलंबित कर दिया गया था। क्यों? सरकार विरोधी जो प्रदर्शन थे उस पर हिंसक रूप से कानूनी कार्रवाई जो है वो सीरिया ने की थी, इसी वजह से सीरिया को अंतर्राष्ट्रीय बरादरी ने निलंबित कर दिया था। ठीक यूएनओ की तरह, जैसे यूएनओ ने जो है ईरान को अपने महिला संगठन से बाहर कर दिया था। क्यों दोस्तों? क्योंकि ईरान ने अपने यहाँ जो महिलाओं का आंदोलन था उसको दबाया था, कुचला था। बत्तीसवां अरब लीग शिखर सम्मेलन दोस्तों कहाँ आयोजित हुआ? तो ये सऊदी अरब में एक स्थान है जेद्दा, वहाँ पर आयोजित हुआ और इसी सम्मेलन में सीरिया, सीरिया ने भाग लिया था। तो बत्तीसवां अरब लीग शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? मई 2023 में Jeddah, Saudi Arab. Saudi Arab, Saudi Arab की राजधानी दोस्तों रियाद है, याद रखिएगा।
ऑपरेशन करुणा, भारतीयों में बहुत करुणा है, आप सभी को पता है। म्यांमार को जो है चक्रवात मोचा ने खूब प्रभावित किया था, तो वहाँ पर लोगों की मदद करने के लिए, उनको राहत पहुँचाने के लिए भारत की ओर से ऑपरेशन करुणा चलाया गया। ठीक है, मोचा चक्रवात को नाम किसने दिया था? यमन ने नाम दिया था, ये भी याद रखिएगा। यमन में एक बंदरगाह शहर है मोखा, मोखा, ठीक है, और ये काफ़ी उत्पादन में अग्रणी है, ये भी याद रखिएगा। मोखा, उसी के नाम पर इसको नाम मोचा दिया गया है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जारी कौन करता है? रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। जहाँ रिपोर्टर बिना सीमाओं के रहते हैं वहाँ क्या होता है, प्रेस की स्वतंत्रता ज़्यादा रहती है। तो ऐसे याद रखिएगा, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स नाम का जो एनजीओ है जो कि फ्रांस का है, ये भी याद रखिएगा, ये इसको जारी करता है। नॉर्वे ने लगातार जो है सातवीं बार पहला स्थान ग्रहण किया है। भारत को चौथा स्थान प्राप्त हुआ है, एक सौ इकसठवां स्थान प्राप्त हुआ है। मतलब भारत ने और ज़्यादा प्रेस की स्वतंत्रता को कुचला है इस इंडेक्स के अनुसार, क्योंकि पिछली बार एक सौ पचासवां स्थान प्राप्त हुआ था। तो कभी-कभी कथन के रूप में पूछ लिया जाता है कि भारत की जो रैंक है वो गिरी है या फिर रैंक ऊपर गई है, तो याद रखिएगा इसमें भारत जो है नीचे गया है। वैश्विक दासता सूचकांक, ठीक है, दासता सूचकांक वाक फ्री फाउंडेशन जो है इसको जारी करता है। इसमें स्विट्जरलैंड पहले स्थान, स्विट्जरलैंड एकदम अंतिम पर है क्योंकि वहाँ पर दासता सबसे कम है, और सर्वाधिक दासता कहाँ है? उत्तर कोरिया में। ये दासता केवल यही नहीं कि ज़बरदस्ती काम कराना, दूसरों की इच्छाओं के विरुद्ध उन्हें अपने अधीन काम करने के लिए मजबूर करना भी एक दासता का रूप है। कुछ भी उनकी इच्छा के विरुद्ध उनसे काम कराना, ये नहीं कि जो पहले वाले दास बस पकड़ाओ खेती में काम करा रहे हैं, ये वो कई तरीके के दास होते हैं। तो भारत को इसमें छठा स्थान प्राप्त, छठा स्थान प्राप्त हुआ है। सबसे व्यस्त हवाई अड्डों की बात करें दस, तो उसमें यात्रियों के आवागमन के मामले में यूएसए का अटलांटा, अटलांटा हवाई अड्डा सबसे व्यस्त हवाई अड्डा रहा है, और भारत का इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि नई दिल्ली में है वो भारत में सबसे व्यस्त हवाई अड्डा रहा है, याद रखिएगा। वैश्विक विद्युत समीक्षा रिपोर्ट के अनुसार दोस्तों क्या चीज़ आपको याद रखनी है? सर्वाधिक विद्युत मांग वाले तीन देश कौन से हैं? चाइना, अमेरिका और भारत, ठीक है। और विद्युत उत्पादन में यही तीनों देश इसी क्रम में कार्बन डाइऑक्साइड का सर्वाधिक उत्सर्जन भी करते हैं, तो मांग भी सेम है और सी ओ टू का उत्सर्जन भी सेम है। एक और फैक्ट है जो आपको याद रखना है, विद्युत उत्पादन में अभी भी जीवाश्म ईंधनों का प्रभुत्व जो है लगभग इकसठ परसेंट है, याद रखिएगा।
टाइम मैगजीन के द्वारा दोस्तों सौ सर्वाधिक प्रभावशाली व्यक्तियों की सूची जारी की गई। उसमें आपको कैटेगरी के अनुसार याद रखना है। आइकन की कैटेगरी में शाहरुख खान को स्थान प्राप्त हुआ है और पायनियर्स मतलब मार्गदर्शक की श्रेणी में एस एस राजामौली को स्थान प्राप्त हुआ है, याद रखिएगा, जिन्होंने आर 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 फ़िल्म को डायरेक्ट किया है। नाटो दोस्तों आप सभी जानते हैं, North Atlantic Treaty Organisation full form है। इकतीसवां इसमें एक देश और शामिल हो गया है, उसका नाम है क्या? फिनलैंड, जो कि झीलों का देश के नाम से जाना जाता है। ये नवीनतम इकतीसवां देश बना है। उन्नीस सौ उनचास में नाटो की स्थापना हुई थी। इसे वाशिंगटन ट्रीटी के नाम से भी जाना जाता है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो ब्रुसेल्स की राजधानी बेल्जियम में स्थित है। अच्छा, इससे पहले जो तीसवां सदस्य था जो कि 2020 में बना था, उसका नाम था उत्तरी मैसेडोनिया। नासा, अरे यार नासा कहाँ से आ गया? नाटो की जो संधि है उसके आर्टिकल टेन में सदस्यता प्राप्त करने संबंधी प्रावधानों का उल्लेख किया गया है। ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स की बात करें दोस्तों, इसको जारी कौन करता है? तो U N S D S N, United Nation Sustainable Development Solution Network इसको जारी करता है। यही नेटवर्क जो है वो एस डी जी इंडेक्स भी जारी करता है, जिसे हमने पहले पढ़ा है, जिसमें भारत की जो रैंक है वो 112 है। तो विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट में दोस्तों, अच्छा फिनलैंड, फिनलैंड को आप पढ़िएगा फनलैंड, ठीक है, फनलैंड जो ज़्यादा फन करेगा वो क्या होगा, ज़्यादा प्रसन्न होगा। तो फिनलैंड सर्वाधिक प्रसन्न देश है, इसको पहला स्थान प्राप्त हुआ है। भारत को 126वां स्थान प्राप्त हुआ है, याद रखिएगा, ठीक है। और शांति में भी, शांति सूचकांक में दोस्तों आइसलैंड को पहला स्थान प्राप्त हुआ था और भारत को 126वां स्थान प्राप्त हुआ था। लेकिन प्रसन्नता के मामले में भी भारत को 126वां स्थान प्राप्त हुआ है, लेकिन यहाँ पर पहला स्थान फिनलैंड को प्राप्त हुआ है। कैसे याद रखना है? शांति सूचकांक में दोस्तों आइसलैंड पहले स्थान पे है, मतलब जमा हुआ देश जो ज़्यादा शांत होगा वो ज़्यादा प्रसन्न भी होगा। तो दोनों ही मामले में, चाहे शांति सूचकांक की बात हो चाहे प्रसन्नता के सूचकांक की बात हो, भारत को जो है 126वां स्थान प्राप्त हुआ है। इस तरह से जोड़ के याद रखेंगे तो कभी भूलेंगे नहीं। 2022 में भारत को 136वां स्थान प्राप्त हुआ था। अब बात करते हैं लद्दाख और मयूरभंज। इन दोनों को टाइम मैगजीन के द्वारा 50 महानतम स्थानों की सूची में शामिल किया गया है। मतलब भारत से दो ऐसे शहर जो हैं वो इन 50 स्थानों की सूची में शामिल किए गए हैं। मयूरभंज ओडिशा का एक जिला है जो बाघ और प्राचीन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध, मंदिरों नहीं मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। सिमलीपाल जो नेशनल पार्क है वो मयूरभंज में ही है, जहाँ पर काले बाघ पाए जाते हैं। काली धारियों वाले बाघ भी यहीं पर पाए जाते हैं, ये भी याद रखिएगा। मयूरभंज दोस्तों वही है जो मुर्मू से संबंधित है। मुर्मू का जन्म यहीं पर हुआ था, द्रौपदी मुर्मू जी का।
मयूरभंज जो है छऊ नृत्य के लिए प्रसिद्ध है, जो कि यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल है। और अभी हाल ही में अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सूची में भारत का पंद्रहवा पंद्रहवा जो पंद्रहवीं अमूर्त सांस्कृतिक विरासत शामिल की गई है, उसका नाम क्या है? गरबा नृत्य, गुजरात का। पिछली क्लास में आपको पढ़ाया है। लद्दाख को शामिल किया गया है दोस्तों, क्यों? अपने अल्पाइन भू परिदृश्य के लिए। इसके साथ ही यहाँ पर जो बौद्ध संस्कृति है उसके लिए यहाँ पर भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व है, ये भी याद रखिएगा, जो हिनले गांव में स्थापित किया गया है चांगथांग वन्यजीव अभयारण्य में, ये भी याद रखिएगा। यदि अलग से पूछ लिया जाए कि चांगथांग वन्यजीव अभयारण्य कहाँ स्थित है तो लद्दाख में, एल डी के, एल डी के। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक आपको पहले ही बता चुका हूँ कि जो पीस, जो इंस्टीट्यूट ऑफ पीस है, इकोनॉमिक्स एंड पीस है, वही शांति सूचकांक भी जारी करता है और वही आतंकवाद सूचकांक भी जारी करता है, क्योंकि आतंकवाद और शांति एक दूसरे से संबंधित हैं। जहाँ आतंकवाद होगा वहाँ शांति नहीं होगी, संबंधित नहीं, एक दूसरे के विपरीत हैं, तो एक ही संस्थान इसको जारी करता है। इसमें कहा गया है कि जो इस्लामिक स्टेट है, आतंकवादी समूह है, वो सबसे घातक, विश्व का सबसे घातक जो है टेरर ग्रुप है, आतंकी समूह है। अफगानिस्तान को पहला स्थान प्राप्त हुआ है, क्योंकि यहाँ पर जब शासन ही आतंकवादी चला रहे हैं तो आतंकवाद के मामले में पहला स्थान अफगानिस्तान को प्राप्त हुआ है। और यही, और अफगानिस्तान को ही दोस्तों, अफगानिस्तान को ही शांति सूचकांक में भी सबसे अशांत देश घोषित किया गया है। भारत को चौथा स्थान प्राप्त हुआ है, तेरहवां स्थान। भारत में आजकल आतंकवाद की तेरहवीं चल रही है, ऐसे याद रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय शस्त्र हस्तांतरण प्रवृत्तियां 2022, ये एक रिपोर्ट का नाम है जिसे इंग्लिश में कहेंगे trends in international arms transfers 2022। ये रिपोर्ट सिपरी जारी करता है। सिपरी की फुल फॉर्म याद कर लीजिए, Stockholm international peace research institute. ये एक इंस्टीट्यूट है जो कि स्टॉकहोम में स्थित है। इस रिपोर्ट के अनुसार हथियार के आर्म्स एक्सपोर्टर्स 18 से 22 की अवधि के दौरान हथियार के सबसे बड़े, हथियारों के सबसे बड़े निर्यातक, निर्यातक कौन है? अमेरिका, दूसरे स्थान पर रूस और तीसरे स्थान पर फ्रांस है। और ये दोनों भारत को भी सप्लाई करते रहते हैं, तीनों देश तो अक्सर चर्चा में रहते ही हैं। तो ऐसे याद रखिएगा, अमेरिका सबसे बड़ा निर्यातक है, इसीलिए अमेरिका जो है दोस्तों वहाँ पर शांति का विरोध करता है। इसने शांति की स्थापना के विरोध में प्रस्ताव पारित किया था यूएन जनरल असेंबली में, कहाँ पर? गाजा में जो युद्ध चल रहा था, संघर्ष विराम के विरोध में प्रस्ताव इसने पारित किया था, मतलब वहाँ पर मतदान नहीं किया था। वहीं बात करें शस्त्र, पांच सबसे बड़े आर्म्स के जो इम्पोर्टर्स हैं, आयातक हैं, वो कौन है? एक तो अपना प्यारा भारत महान, दूसरे स्थान पर सऊदी अरब, ये दो याद रखिएगा। तीसरे स्थान पर कतर। तो दो देश खाड़ी देश हैं, याद रखिएगा, कतर और सऊदी अरब। और ये कतर वही है दोस्तों जहाँ पर भारत के जो रिटायर्ड नेवी के अधिकारी हैं, कर्मचारी, उनको फांसी सुनाई गई है।
भारत शस्त्रों का सबसे बड़ा आयातक है, याद रखिएगा, कभी-कभी कथन के रूप में पूछ लिया जाता है। भारत का सबसे बड़ा हथियार आपूर्तिकर्ता देश रूस है। रूस ने दोस्तों हमको एस फोर हंड्रेड सिस्टम उपलब्ध कराया है, जिसका हमने नाम बदलकर क्या कर दिया है, सुदर्शन। ये भी याद रखिएगा। पचानवेवां ऑस्कर पुरस्कार 2023 वैश्विक फिल्म उद्योग से जुड़े कलाकारों और जो तकनीशियन हैं उनको उनके सर्वोत्कृष्ट अभिनय और प्रदर्शन के लिए प्रदान किया जाता है। किसके द्वारा? एकेडमी ऑफ मोशन के द्वारा, जो कि अमेरिका में स्थित है। वाशिंगटन में एक स्थान है बेवर्ली हिल्स, वहाँ पर इसका मुख्यालय स्थित है। इस बार किस क्रम के ऑस्कर बांटे गए दोस्तों? पचानवे क्रम के। किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए ऑस्कर पुरस्कार प्राप्त हुआ है? वो है मल्टीवर्स। मल्टीवर्स जो कि जिसका मतलब होता है कई ब्रह्मांडों का एक काल्पनिक समूह। तो मल्टीवर्स के लिए ऑस्कर मिला है सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए। ऐसे ही दोस्तों सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार किसे मिला है? इसी फिल्म को निर्देशित करने वाले डेनियल क्वान और डेनियल स्कीनर्ट। तो दोनों के नाम में डेनियल लगा है, याद रखिएगा। तो डेनियल मल्टीवर्स सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए ऑस्कर पुरस्कार प्राप्त हुआ है। मलेशियाई अभिनेत्री मिशेल योह, ठीक है, मलेशिया में भी माँ है और मिशेल में भी माँ और शाह है, दोनों को जोड़ के याद रखिएगा। मिशेल योह को everything everywhere all at once film में उनके शानदार अभिनय के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए ऑस्कर पुरस्कार प्राप्त हुआ है और ये ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाली पहली एशियाई महिला हैं, याद रखिएगा। वहीं बात करें भारत के लिए दोस्तों, ऐतिहासिक क्षण रहा जब कार्तिकी गोंजाल्वेस द्वारा डायरेक्ट की गई फिल्म द एलिफेंट विस्पर्स को सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री फिल्म के लिए ऑस्कर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो कार्तिकी गोंजाल्वेस को याद रखिएगा। ये किस भाषा की फिल्म है ये भी याद रखिएगा, तमिल भाषा की फिल्म है। कार्तिकी गोंजाल्वेस इसकी डायरेक्टर हैं और इसकी निर्माता कौन है? गुनीत मोंगा। वहीं दोस्तों एक क्षण और ऐतिहासिक रहा जब एस एस राजमौली की जो फिल्म है आर आर आर, उसका जो नाटू नाटू सॉन्ग है उसके लिए सर्वश्रेष्ठ संगीत श्रेणी का ऑस्कर पुरस्कार प्राप्त हुआ। इस नाटू नाटू सॉन्ग के संगीतकार कीरवानी और गीतकार चंद्र बोस हैं, इन दोनों ने मिलकर इस पुरस्कार को ग्रहण किया। वहीं दोस्तों बात करें इस गीत की तो ये तेलुगु भाषा में गाया गया है और इसको अभिनेत्री अभिनेत्रा क्या कर रहे हो यार, अभिनेत्री अभिनेत्रा नहीं अभिनेता रामचरण और जूनियर एन टी आर पर फिल्माया गया है। बहुत अच्छा दोनों ने डांस किया है, फिल्म भी बहुत अच्छी है, मौका मिले तो जरूर देखिएगा, अभी तो नहीं है देखिएगा। भारतीय फिल्म निर्माता, भारतीय फिल्म एक और है दोस्तों जो ऑस्कर पाते पाते रह गई। जो पांच फिल्में थीं जिन्हें भी जो ऑस्कर मिलने की श्रेणी में शामिल थीं, दौड़ में शामिल थीं, उनमें एक थी ऑल that breathes, वो ऑस्कर पुरस्कार जीतने से चूक गई। उसके निर्माता कौन थे? सौनक सेन।
दीपिका पादुकोण को ऑस्कर प्रेजेंटेटर्स के रूप में यहाँ पर जो है, इन्होंने जो है ऑस्कर प्रेजेंटेटर्स के रूप में शामिल मतलब हिस्सा लिया इस सम्मेलन में, इस समारोह में। और इनके पहले जो महिला भारत की ओर से प्रेजेंटेटर के रूप में पहुँची थी, उनका नाम था परसिस खम्बाटा, वो पहली महिला थी। और दीपिका जो है वो तीसरी हैं। दूसरी कौन थी? पीसी प्रियंका चोपड़ा। लेगाटम समृद्धि सूचकांक, देशों की समृद्धि को आधार बनाकर सूचकांक जारी किया जाता है। इसमें डेनमार्क पहले स्थान पर है, भारत को 103वां स्थान प्राप्त हुआ है। पश्चिमी यूरोप जो है विश्व का सर्वाधिक समृद्ध क्षेत्र जो है इसे सूचकांक में घोषित किया गया है। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक की बात करें दोस्तों, इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स, तो दोस्तों इसमें सिंगापुर को पहला स्थान प्राप्त हुआ है, भारत को 131वां स्थान प्राप्त हुआ है, याद रखिएगा। ये फरवरी 2023 में जारी किया गया था। Bharat agriculture innovation mission for climate में शामिल हुआ है। अब सवाल बनता है ये मिशन है क्या और ये मिशन लॉन्च किसने किया है? तो इस मिशन को एम फोर सी भी कहते हैं। इसका मतलब वही है एम फॉर क्लाइमेट, सी का मतलब क्लाइमेट है। एम का मतलब क्या है? एग्रीकल्चर इनोवेशन मिशन। एग्रीकल्चर के क्षेत्र में कुछ ऐसे इनोवेशन संपादित किए जाएं जो जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेट चेंज को अंजाम ना दें, यही इस मिशन का उद्देश्य है। तो इस मिशन को संयुक्त राज्य अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात ने मिलकर लॉन्च किया था। कहाँ पर दोस्तों? ग्लासगो कोप 26 के दौरान। जलवायु स्मार्ट कृषि और जो खाद्य प्रणालियां हैं उनमें ऐसे नवाचार किए जाएं जिससे क्लाइमेट चेंज ना हो। तो उम्मीद करता हूं आप लोग समझ गए होंगे। एम फोर सी में कुल 55 सदस्य देश हैं और मई 2023 के मध्य एम फॉर क्लाइमेट समिट का आयोजन अमेरिका में वाशिंगटन डीसी में हुआ, ये भी याद रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक दोस्तों फरवरी 2023 में जारी किया गया। इसमें संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए को पहला स्थान प्राप्त हुआ है और भारत को बयालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। भारत को निम्न मध्यम आय वाली अर्थव्यवस्थाओं में शामिल किया गया है। भ्रष्टाचार बोध सूचकांक दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जारी कौन करता है? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। हेडक्वार्टर इसका कहाँ है? बर्लिन में। उन्नीस सौ पचानवे से ये जारी करता है और विश्व के देशों और क्षेत्रों को वहाँ वहाँ व्याप्त भ्रष्टाचार के आधार पर रैंकिंग प्रदान करता है। तो जनवरी 2023 को यह इंडेक्स जारी हुआ और इसमें पहला स्थान डेनमार्क को प्राप्त हुआ है और भारत को जो है पचासीवा स्थान प्राप्त हुआ है। सोमालिया दोस्तों आप सभी जानते होंगे हार्न ऑफ अफ्रीका का एक देश है। ये लुटेरों का देश है जो जहाज लूट लेता है।
जो लाल सागर अदन की खाड़ी से जहाज़ पास होते हैं, उन जहाज़ों को लूट लेता है। और इन्हीं घटनाओं पर नियंत्रण के लिए एक आचार संहिता बनाई गई, जिसे जिबूती आचार संहिता के नाम से जाना जाता है। ये भी आप याद रखिएगा, जिबूती आचार संहिता। तो सोमालिया में डाकू हैं, डाकू हैं तो भ्रष्टाचार भी वहीं पर ज़्यादा होगा। तो सोमालिया सबसे नीचे है, 180 भी रैंक इसको प्राप्त है। तो कुल 180 देश शामिल हुए हैं। डेनमार्क जो है पहले स्थान पे है, भारत को पचासीवां स्थान प्राप्त हुआ है। भारत वासेनार व्यवस्था का अध्यक्ष। अब सवाल बनता है कि वासेनार व्यवस्था है क्या? वासेनार व्यवस्था दोस्तों पारंपरिक हथियारों और दोहरे उपयोग वाली वस्तुओं, दोहरे उपयोग वाली वस्तुएं कैसी होती हैं, उन्हें मंगाया तो किसी और नाम, किसी और काम के लिए जाता है, लेकिन अंजाम कोई और काम दिया जाता है, अंजाम किसी और काम को दिया जाता है, तो इसको कहते हैं दोहरे उपयोग वाली वस्तुएं। तो उनकी निगरानी के लिए वासेनार व्यवस्था जो है सामने आई थी। वासेनार एक स्थान है नीदरलैंड में, उपनगर का नाम है, वहीं पर इस व्यवस्था पर हस्ताक्षर हुए थे उन्नीस सौ पचानवे में। इसमें कुल बयालीस सदस्य हैं। इसका सचिवालय जो है ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में है। भारत 2017 में इसका सदस्य बना था, वासेनार। कार्यकाल अध्यक्ष के रूप में भी दोस्तों भारत काम कर चुका है। इसकी, इस व्यवस्था का अध्यक्ष भी रह चुका है भारत 2023 में एक वर्ष के लिए। इकतीस दिसंबर 2023 को भारत की अध्यक्षता समाप्त हो गई, तो एक वर्ष के लिए भारत इसका अध्यक्ष भी रहा। डेट याद रखिएगा, 1 जनवरी से लेकर 31 दिसंबर 2023 तक। ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स की बात करें दोस्तों तो वाशिंगटन डीसी में एक इंस्टीट्यूट है, कैटो इंस्टीट्यूट, और कनाडा का फ्रेजर इंस्टीट्यूट। ठीक है, फ्रीडम की बात हो रही है, फ्रीडम और फ्रीजर, फ्रीड, फ्रीडम और फ्रेजर, ठीक है, जो फ्री है वही फ्रीडम के तहत आता है, इसे जोड़कर याद रखिएगा। तो स्विट्जरलैंड जो है वो पहले स्थान पे है और भारत को जो है एक सौ नौवां स्थान प्राप्त हुआ है। वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक, याद रखिएगा यहाँ पर प्रतिभा की बात हो रही है, इसमें भारत को चौथा स्थान प्राप्त हुआ है भाई, एक सौ तीनवां स्थान प्राप्त हुआ है। रूल ऑफ लॉ इंडेक्स की बात करें तो किस देश में रूल ऑफ लॉ कितना है उस आधार पर रैंक जारी की गई, जिसमें डेनमार्क को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। तो भ्रष्टाचार भी वहाँ पर कम है, जहाँ रूल ऑफ लॉ होगा वहाँ भ्रष्टाचार कम होगा। तो चाहे भ्रष्टाचार बोध सूचकांक हो चाहे रूल ऑफ लॉ हो, दोनों ही मामलों में डेनमार्क को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। भारत को इसमें रूल ऑफ लॉ इंडेक्स में उन्नासीवां स्थान प्राप्त हुआ है, seventy nine. World giving index, Indonesia को विश्व का सर्वाधिक उदार देश, कौन सा देश कितना दे पाता है, देने की क्षमता रखता है, परोपकार करता है, सीधी सादी बात है, दान करता है, तो इंडोनेशिया पहले स्थान पे है, भारत तैंतालीसवें स्थान पे है। अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों को देखते हैं दोस्तों, कोप 28 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक सवाल यहाँ से गिर सकता है। कब से कब तक आयोजित हुआ? 30 नवंबर से लेकर 12 दिसंबर के बीच। कहाँ पर? दुबई में, संयुक्त अरब अमीरात में। इसकी अध्यक्षता किसने की? अहमद अल जावेर ने अध्यक्षता की। और यहीं पर जो है ग्लोबल स्टॉक टेक पर सहमति बनी। अब स्टॉक टेक क्या है? ग्लोबल स्टॉक टेक यह एक ऐसी प्रक्रिया है जो देशों और हितधारकों को जो पेरिस जलवायु परिवर्तन समझौता हुआ था उसको प्राप्त करने की दिशा में उनकी सामूहिक प्रगति के आकलन को सक्षम बनाती है। मतलब ग्लोबल स्टॉक टेक क्या है, एक ऐसी प्रक्रिया है जो पेरिस जलवायु परिवर्तन समझौता हुआ था उस समझौते पर कौन सा देश कितना प्रदर्शन कर रहा है, कैसा प्रदर्शन कर रहा है, उसका आकलन करने की एक प्रक्रिया है। बस इतनी सी बात है। और यहाँ पर निर्णय लिया गया दोस्तों कोप 28 के दौरान कि जो ग्रीन हाउस उत्सर्जन है वो 2019 की तुलना में 2030 तक 43% कम कर दिया जाएगा, याद रखिएगा। और इसके साथ ही वैश्विक तापन को डेढ़ डिग्री सेल्सियस तक सीमित किया जाए। जो पेरिस समझौते में एक लक्ष्य रखा गया था 1.5 डिग्री सेल्सियस वाला, उसको प्राप्त करने के लिए कहा गया है कि जो 2019 में उत्सर्जन हुआ था उस उत्सर्जन में 43% की कटौती कर दी जाए, तब हम 2030 तक ये डेढ़ डिग्री सेल्सियस वाला लक्ष्य प्राप्त कर लेंगे, याद रखिएगा। 2030 तक जो नवीकरणीय ऊर्जा स्थापित क्षमता है उसको 3 गुना किया जाएगा। ये सब चीज़ें हमने घटनासार में भी पढ़ी हैं। और कहा गया है कि 2030 तक यहाँ पर क्षमता तो 3 गुना करने का लक्ष्य रखा गया है, वहीं ऊर्जा दक्षता, ऊर्जा दक्षता सुधार, ठीक है, ऊर्जा की दक्षता में सुधार जो है कितनी दर से किया जाएगा, 2 गुनी दर से, मतलब अभी 2% है, बाद में इसको 4% कर दिया जाएगा 2030 तक। और यहीं पर लॉस एंड डैमेज फंड बनाया गया, किसकी देखरेख में, वर्ल्ड बैंक की देखरेख में, जिसकी प्रतिबद्धता कोप 27 के दौरान मिस्र में ही की जा चुकी है। आप सभी को पता है कोप 27 का आयोजन मिस्र के शर्म अल शेख में हुआ था। लॉस एंड डैमेज फंड क्या है दोस्तों, जो विकासशील देश हैं जो जलवायु परिवर्तन से जूझ रहे हैं उनको मुआवजा जो है इसी लॉस एंड डैमेज फंड से दिया जाएगा। कोप 28 के दौरान ग्लोबल कूलिंग प्लेज भी जारी हुआ, जिसमें 66 सरकारें शामिल हैं और जिसमें कहा गया है कि 2050 तक जो शीतलन संबंधी उत्सर्जन है, जो एसी वेसी चलाकर जो कार्बन का एमिशन होता है, उनमें 68% की कटौती की जाएगी। कोप 28 के दौरान वर्ल्ड क्लाइमेट एक्शन समिट भी आयोजित हुई, जिसमें मोदी जी ने हिस्सा लिया, याद रखिएगा। भारत 2028 में आयोजित होने वाले कोप ट्वेंटी, कोप थर्टी थ्री की मेजबानी करेगा, ऐसी भारत ने पेशकश की। तो कोप 28, ठीक है, कोप 28, इसी 28 को जो है 2028 से जोड़ दीजिएगा। 2028 में जो है भारत कोप 33 की मेजबानी करेगा, याद रखिएगा। दूसरा कोप जो है, ये जो है दूसरा कोप होगा, इससे पहले दो हज़ार ब-, 2002 में एक हो चुका है। तो यदि पूछ लिया जाए कि भारत में क्या कभी कोप का आयोजन हुआ है, जी हाँ, 2002 में हुआ है।
कोप ट्वेंटी एट के दौरान मोदी जी ने ग्रीन क्रेडिट पहल का शुभारंभ किया। यह पर्यावरण के लिए जो जीवन शैली है, लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, उसके तहत भारत सरकार की एक पहल है। यूनिसेफ और जो हमारा पर्यावरण, वन और जलवायु मंत्रालय है, इन दोनों ने मिलकर ग्रीन राइजिंग पहल का शुभारंभ किया, ये भी याद रखिएगा। ये पहल क्या है दोस्तों, जो हमारा युवा है उसको पर्यावरण को अनुकूल बनाने के लिए प्रेरित करना, जागरूक करना, इस पहल का उद्देश्य है ग्रीन राइजिंग पहल। ग्लोबल रिवर सिटीज अलायंस दोस्तों, जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा जो हमारा national mission for clean Ganga है उसके नेतृत्व में कोप ट्वेंटी एट के दौरान लॉन्च किया गया ग्लोबल रिवर सिटीज अलायंस। ये ऐसी सिटीज, ऐसे शहरों का अलायंस है, गठबंधन है जो नदियों के किनारे हैं, जो नदियों के संरक्षण में भूमिका निभा सकते हैं, उनके संवर्धन में भूमिका निभा सकते हैं। इसमें भारत सहित कुल ग्यारह देश हैं, चाइना और पाकिस्तान इसमें शामिल नहीं है। भारत का एकमात्र पड़ोसी भूटान ही इसमें शामिल है, ये भी याद रखिएगा। कोप ट्वेंटी एट से पूर्व विश्व के सबसे बड़े एकल साइट सौर ऊर्जा संयंत्र का जो उद्घाटन है वो यूएई ने किया। उस संयंत्र का नाम क्या है? अल दफरा संयंत्र। ये भी याद रखिएगा, आपको अचूक मारक सामग्री में बताया है। कोप ट्वेंटी नाइन का आयोजन कहाँ होगा? अजरबैजान में 2024 में। और कोप थर्टी का आयोजन कहाँ हुआ होगा? 2025 में ब्राजील में। मिनीमाता अभिसमय की पांचवी बैठक। मिनीमाता आप सभी जानते हैं पारे के कारण उत्पन्न होने वाला रोग है मिनीमाता। तो इसके जो पक्षकार हैं उनकी बैठक हुई है कहाँ? जिनेवा में, स्विट्जरलैंड में। और ये जो है पांचवी बैठक है, कोप फाइव, याद रखिएगा, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण को पारे के हानिकारक प्रभावों से बचाने के लिए कोप फाइव का आयोजन किया गया और जिसमें तेईस निर्णय अपनाए गए, जिनमें से कुछ प्रमुख हैं जैसे बैटरी स्विचों और जो फ्लोरोसेंट लैंप हैं, इन सब में पारे का इस्तेमाल कम हो, दंत मिश्रण जिसको डेंटल अमलगम कहते हैं 2025 तक कम कर दिया जाए। इसके साथ ही सौंदर्य प्रसाधनों में भी पारे का इस्तेमाल होता है। तो ये सब चीज़ें हैं जिनमें पारे की कटौती करना जो है इसका लक्ष्य रखा गया है, कोप फाइव का लक्ष्य रखा गया है। कोप सिक्स का आयोजन जो है वो चिली में होगा, याद रखिएगा। और चिली चला कहाँ? I S A, I international solar alliance का चिली जो है वो पचानवेवां सदस्य बन गया है, आपको पिछली क्लास में बताया था। पारे पर मिनीमाता अभिसमय क्या है दोस्तों, पहले ही बता चुका हूँ। ये इंटरनेशनल इन्वायरमेंटल ट्रीटी है जो पारा और उसके यौगिकों के हानिकारक प्रभावों से मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण की रक्षा करने का प्रयास करती है। गपाई की बात करें दोस्तों, global partnership on artificial intelligence. Artificial intelligence आप सभी जानते हैं क्या है। जैसे आप बोलते हैं गूगल खोल के जब बोलते हैं तो माइक टाइप कर लेता है, ये सब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ही है। जब मशीनें इंसानों की तरह काम करने लग जाएं तो उसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहते हैं। जैसे आज ही आप लोगों में से किसी ने कमेंट किया कि सर जो घटना है, घटना चक्र जो टाइटल है वीडियो का, वो घटना चक्र की जगह, घटना चक्र की बजाय घंटा चक्र हो गया है। तो वो टाइपिंग एरर ही थी जो मैंने बोल के टाइप किया था, तो उसने गलत टाइप कर दिया था।
तो ये कुछ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साइड इफ़ेक्ट हैं जो घटना का घंटा कर देते हैं। तो गपाई दोस्तों, इसका शिखर सम्मेलन भारत मंडपम, जो कि एक कन्वेंशन सेंटर है नई दिल्ली में, जिसके आगे किन की प्रतिमा, जी हाँ, नटराज की प्रतिमा जो है वो स्थापित की गई है, जो कि भारत की सबसे ऊंची नटराज की प्रतिमा है, भारत मंडपम। तो दोस्तों यहीं पर इसका आयोजन किया गया, मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया और दिल्ली घोषणा पत्र यहाँ पर जारी किया गया। उद्देश्य क्या है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को किस तरह से भविष्य में इस्तेमाल किया जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हितकर हो सके, इसके साइड इफेक्ट को कम किया जाए, इन सब मुद्दों पर जो है इसमें बात की गई। गपाई की फुल फॉर्म है global partnership on artificial intelligence. Bharat इसका संस्थापक सदस्य है, याद रखिएगा। 2020 में इसको लॉन्च किया गया था। सचिवालय सेक्रेटरिएट इसका कहाँ है दोस्तों? तो पेरिस में। गपाई में वर्तमान में 29 सदस्य देश हैं, याद रखिएगा। यूनेस्को इसका पर्यवेक्षक है, ये भी याद रखिएगा। गपाई के शिखर सम्मेलनों की बात करें तो पहला 2020 में आयोजित हुआ कहाँ? कनाडा के मॉन्ट्रियल में। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? ओजोन से संबंधित है। दूसरा छोड़ दीजिएगा, ये तीसरा शिखर सम्मेलन है, ये चौथा है दोस्तों। तीसरा कहाँ हुआ था? टोक्यो जापान में। तो ये क्रम जरूर याद रखिएगा, ये चौथे क्रम का था 2023 में। हालांकि इन्होंने इस पर नहीं दिया है, लेकिन आप याद रखिएगा ये चौथे क्रम का गपाई था। प्रथम वैश्विक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुरक्षा शिखर सम्मेलन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के संबंध में सुरक्षा से संबंधित एक समिट का आयोजन जो है वो यूके के ब्लेचले में हुआ। याद रखिएगा ये पहला प्रथम संस्करण था जिसमें विभिन्न देशों ने हिस्सा लिया। तो अगले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुरक्षा शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन करेगा? फ्रांस करेगा। अभी तो यूके ने कर ली है मेजबानी, अगली बार फ्रांस करेगा, याद रखिएगा। थ्री बेसिन समिट या फिर ब्राजाविल समिट, इसका आयोजन दोस्तों कांगो गणराज्य में किया गया। ब्राजाविल क्या है? ब्राजील नहीं है, ये कांगो गणराज्य की राजधानी है, यहाँ पर इसका आयोजन किया गया। थ्री बेसिन, तीन बड़े बेसिनों से संबंधित एक समिट है जहाँ पर जैव विविधता के विभिन्न पहलुओं पर चर्चा की गई। इसकी, इसका विषय क्या था? एक स्थायी भविष्य के लिए सामूहिक प्रतिबद्धता। अध्यक्षता कांगो के राष्ट्रपति डेनिस सासो ने की, याद रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र और अफ्रीकी यूनियन जो है वो इसके आयोजन करता रहे हैं। थ्री बेसिन क्या है दोस्तों? कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच अमेजन बेसिन, कांगो बेसिन जो कि अफ्रीका में है, अमेजन बेसिन आप जान ही रहे हैं दक्षिण अमेरिका में है, और बोर्नियो में कांग दक्षिण पूर्व एशिया का जो बेसिन है, ये तीनों बेसिन इसमें शामिल हैं, इसीलिए इसको थ्री बेसिन कहा जाता है। तीनों बेसिन जो है विश्व का 80% उष्णकटिबंधीय वन क्षेत्र कवर करते हैं और दो तिहाई जैव विविधता कवर करते हैं। तो इनको भी याद रखिएगा, कभी-कभी कथन के रूप में पूछ लिया जाता है।
ठीक है, अमेजन बेसिन आप सभी को पता है सबसे बड़ा उष्णकटिबंधीय वन क्षेत्र है जो दक्षिण अमेरिका में है। इसके बाद दूसरा सबसे बड़ा, अच्छा अमेजन बेसिन में कितने देश शामिल हैं? तो नौ देश शामिल हैं। अब बात करते हैं कांगो बेसिन की, तो ये दूसरा सबसे बड़ा बेसिन है, ये अफ्रीका में है, इसमें छः देश शामिल हैं। बोर्नियो मेकांग बेसिन दोस्तों ये तीसरा सबसे बड़ा बेसिन है, ये बोर्नियो द्वीप और मेकांग नदी क्षेत्र में विस्तृत है। तो उम्मीद करता हूँ आप थ्री बेसिन समिट समझ गए होंगे। अब बात करते हैं जी सेवन सेवन शिखर सम्मेलन की। जी सेवन सेवन प्लस चीन, इसका मतलब क्या है? जो जी सेवन सेवन ग्रुप है इसमें चीन हिस्सेदार नहीं है, इसीलिए चीन को अलग से दिखाया गया है। तो चीन ने मिलकर जो है इसका आयोजन करवाया कहाँ? क्यूबा की राजधानी हवाना में। अध्यक्षता क्यूबा के राष्ट्रपति मिगुएल डियाज ने की। विषय क्या था? करंट डेवलपमेंट चैलेंज, इतना ही याद रखिएगा। यहाँ पर हवाना घोषणा पत्र जारी किया गया। इसमें एंटोनियो गुटेरस सहित कई राष्ट्राध्यक्षों ने भाग लिया। एंटोनियो गुटेरस आप जान ही रहे हैं, संयुक्त राष्ट्र के महासचिव हैं। 2024 में जो अगला शिखर सम्मेलन होगा वो युगांडा में आयोजित होगा। भारत ने पहली बार उन्नीस सौ चौंसठ में जी सेवन सेवन की अध्यक्षता की थी। अब बात करते हैं जी सेवन सेवन क्या है। विकासशील देशों का समूह है, चीन इसमें शामिल नहीं है, इंटर गवर्नमेंटल समूह है, याद रखिएगा। भारत इसका सदस्य है। अब बात करते हैं जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, किस क्रम का था ये? अट्ठारहवें क्रम का था। कब आयोजित हुआ दोस्तों? 9 से 10 सितंबर 2023 के बीच भारत मंडपम में आयोजित हुआ, याद रखिएगा। भारत के द्वारा आयोजित किया गया प्रथम जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है, मतलब भारत में पहली बार ही आयोजन हुआ। 60 शहर जो हैं, 60 शहरों में 200 बैठकें की गईं। ऐसे ही उत्तर प्रदेश के जो चार नगर हैं, लखनऊ, वाराणसी, आगरा, ग्रेटर नोएडा, इन चारों शहरों में 11 बैठकें की गईं, ये भी याद रखिएगा। इन्होंने 11 नहीं बताया है, लेकिन 11 बैठकें जो हैं वो उत्तर प्रदेश में आयोजित की गईं। अमिताभ कांत इसके शेरपा थे और चीफ कोऑर्डिनेटर जो हैं वो हर्षवर्धन श्रृंगला थे। इसमें अतिथि देश कौन-कौन थे? बांग्लादेश, मिस्र, Mauritius, Netherland, Nigeria, Oman, Singapore, Spain और यूएई। ओमान और यूएई दो खाड़ी देश हैं जो इसमें शामिल हुए थे, तीसरा मिस्र भी है। तो तीन खाड़ी देश हो गए, एक यूरोपीय देश था नीदरलैंड। तो कुल मिला के ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ देश जो हैं वो अतिथि देश रहे हैं। जी ट्वेंटी समिट के दौरान नई दिल्ली घोषणा पत्र को जारी किया गया और इसी समिट के दौरान जो अफ्रीकी, अफ्रीकन यूनियन है वो इसका बीसवां स्थायी सदस्य देश, सदस्य समूह बन गया है। एक बात और याद रखिएगा, जी ट्वेंटी समिट जो है हेडक्वार्टर विहीन, जी ट्वेंटी जो ग्रुप है वो हेडक्वार्टर विहीन ग्रुप है, उसका हेडक्वार्टर नहीं है। तो ये अफ्रीकन यूनियन जो है वो दूसरा क्षेत्रीय गुट बन गया है, यूरोपियन यूनियन इसमें शामिल है। तो 19 और यूरोपियन यूनियन, 19 देश और यूरोपियन यूनियन मिलकर जी ट्वेंटी का निर्माण करते थे। अब यूरोपियन यूनियन के बाद एक और यूनियन जुड़ गया है, अफ्रीका यूनियन। ये पहला अवसर है जब इसकी सदस्यता का विस्तार किया गया। इसका गठन 1999 में किया गया था।
अफ्रीकी संघ की बात करें, इसमें कुल पचपन देश हैं। इसके जो अध्यक्ष हैं वो अजाली ओसोमानी हैं। अफ्रीकी संघ दोस्तों हेडक्वार्टर इसका इथियोपिया की राजधानी अदिस अबाबा में है। ये भी याद रखिएगा, इन लोगों ने इसको यहाँ पर नहीं मेंशन किया है, लेकिन मैं बता रहा हूँ। अब बात करते हैं वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन, ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस, इसका शुभारंभ मोदी जी ने किया है। ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस आप लोग जान ही रहे हैं, गैर जीवाश्म ईंधन, पेट्रोल डीजल से इतर, तो ये भारत की पहल है, याद रखिएगा। ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस, यदि पूछ लिया जाए कि भारत ने ग्लोबल बायोफ्यूल्स अलायंस का शुभारंभ किस समिट में किया, तो जी ट्वेंटी की समिट के दौरान किया। इसके साथ ही आई मेक की भी घोषणा की भारत ने। आई मेक क्या है? India Middle East Europe economic corridor. जैसा कि नाम से जाहिर है, इंडिया और मिडिल ईस्ट है, जिसमें जो खाड़ी देश हैं वो शामिल हैं, इसके साथ ही यूरोप भी शामिल है। इन तीनों क्षेत्रों को जो है सड़क, रेलवे और जलमार्ग इनके माध्यम से जोड़ा जाएगा, ताकि तीनों क्षेत्रों में जो है व्यापार जो है फल फूल सके और तीनों क्षेत्रों को लाभ मिल सके। इसको चाइना की बॉर्डर रोड इनिशिएटिव का विकल्प माना जा रहा है, याद रखिएगा। जी ट्वेंटी जो समिट है उसके उन्नीसवें शिखर सम्मेलन, उन्नीसवें जी ट्वेंटी समिट का आयोजन कहाँ होगा? तो रियो डी जेनेरियो में होगा। कहाँ? ब्राजील में, 2024 में। लूला डी सिल्वा को प्रतीक गेवल जो है मोदी जी ने सौंप कर उसको यह जिम्मेदारी सौंप दी। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता कब से कब तक रही? एक दिसंबर 2022 से लेकर 30 नवंबर 2023 तक भारत ने इसकी अध्यक्षता की। तो इसकी थीम क्या थी? One earth one family one future, या फिर वसुधैव कुटुंबकम। यह वाक्य जो है कहाँ से लिया गया? महा उपनिषद के संस्कृत पाठ से लिया गया है, याद रखिएगा। इसका लोगो क्या था? लोगो में दोस्तों हमारे ध्वज के, राष्ट्रीय ध्वज के रंग थे, केसरिया, सफ़ेद, हरा और चक्र वाला नीला रंग, ये चारों रंग उसमें शामिल थे। इसके साथ ही कमल था जिसकी सात पंखुड़ियाँ थीं जो सात महाद्वीपों का प्रतिनिधित्व करती थीं। इसके साथ ही जो सरगम के सात स्वर हैं, सारे गामा पा धा नी सा, उनका प्रतिनिधित्व करती थीं। इसके साथ ही पृथ्वी और पृथ्वी को भी इसमें दर्शाया गया है, जो कि कमल के साथ पृथ्वी को दर्शाया गया, जो कि चुनौतियों के बीच विकास को प्रदर्शित करता है। देवनागरी लिपि में इस पर भारत लिखा है, ये भी याद रखिएगा। अब तैंतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन देखते हैं दोस्तों। इसका आयोजन जकार्ता में, इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता, वहाँ पर हुआ। इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई। थीम क्या था? थीम क्या थी? एपिसेंट्रम ऑफ ग्रोथ, इतना ही याद रखिएगा। इसके साथ साथ दो और सम्मेलन हुए, आसियान भारत शिखर सम्मेलन और अठारहवां पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन। तो मोदी जी जो हैं इसी दौरान इंडोनेशिया की यात्रा पर भी रहे। एक बात याद रखिएगा, आसियान का सदस्य नहीं है Bharat, association of South East Asian Nations, इसका हेडक्वार्टर जकार्ता है।
इंडोनेशिया की राजधानी। तो तीन सम्मेलन हुए हैं, एक तो तैंतालीसवां आसियान का हो गया, इसके साथ साथ बीसवां आसियान भारत शिखर सम्मेलन वो भी जकार्ता में ही आयोजित हुआ और अठारहवां ईस्ट एशिया समिट भी वहीं पर आयोजित हुआ। ईस्ट एशिया समिट में दस देश तो आसियान के शामिल हैं, इसके साथ साथ आठ अन्य देश इसमें शामिल हैं, उनमें भारत भी है। कौन कौन से हैं? ऑस्ट्रेलिया, चीन, भारत, जापान, दक्षिण कोरिया, न्यूजीलैंड, रूस और अमेरिका। कुल अट्ठारह देश इसमें शामिल हैं। भारत पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन का एक संस्थापक सदस्य है, याद रखिएगा, उसका सदस्य भी है। तिमोर लिस्ते को ग्यारहवें आसियान देश के रूप में शामिल करने की घोषणा की गई। इसकी राजधानी है दिल्ली। पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 22 से 24 अगस्त के बीच आयोजित हुआ। कैसे याद रखना है? क्योंकि 23 अगस्त को दोस्तों हमारे चंद्रयान के विक्रम लैंडर ने सफल लैंडिंग की थी। तब मोदी जी ने इसी सम्मेलन में जब भाग लेने गए थे वहीं से बधाइयाँ प्रेषित की थीं। कहाँ हुआ ये? जोहान्सबर्ग में, दक्षिण अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका की अध्यक्षता में हुआ। इसकी थीम क्या थी? ब्रिक्स एंड अफ्रीका। बहुत लंबी थीम है, बस इतना ही याद रखिएगा, ब्रिक्स एंड अफ्रीका। इसके साथ ही यहाँ पर ब्रिक्स सपोर्ट कोऑपरेशन फ्रेमवर्क खेलों के लिए लॉन्च किया गया। छः नए सदस्य देशों को शामिल किए जाने की घोषणा की गई। वो छः नए सदस्य देश कौन से हैं? इथोपिया की मौसी, एक तो इथोपिया हो गया, दूसरा एम का मतलब है यहाँ पर मिस्र, ए का मतलब है अर्जेंटीना, यू का मतलब है यूएई और एस का मतलब है सऊदी अरब और आई का मतलब है ईरान। तो उम्मीद करता हूँ आपको याद रहेगा। तो अर्जेंटीना को छोड़कर पांच देशों ने इसकी सदस्यता ग्रहण कर ली है। अर्जेंटीना ने सदस्यता लेने से इनकार कर दिया है। इस प्रकार अब ब्रिक्स समूह के सदस्यों की संख्या पाँच से बढ़कर दस हो गई है। ब्रिक्स आप सभी जानते हैं, B R I C S, Brazil, Russia, India, China और साउथ अफ्रीका। इसमें दोस्तों चक्रीय क्रम में अध्यक्षता भी होती है, समिट की अध्यक्षता भी होती है। तो इस बार जो है अध्यक्षता की है साउथ अफ्रीका ने, लेकिन अगली बार कहाँ होनी चाहिए? ब्राज़ील में। लेकिन इस बार ब्राज़ील को अध्यक्षता नहीं मिली है, क्योंकि ब्राज़ील पहले से ही जी ट्वेंटी करवा रहा है। तो उसने हाथ खड़े कर दिए, कहा कि हमारे पास रिसोर्सेज की कमी है, हम इसका आयोजन नहीं करवा पाएंगे। इसीलिए अगला जो सोलहवां ब्रिक्स समिट होगा वो कहाँ होगा? रूस में। रूस में एक स्थान है कजान, वहाँ पर होगा। तो 2024 में अध्यक्षता जो है वो रूस कर रहा है, याद रखिएगा। तेईसवां शंघाई सहयोग संगठन एससीओ शिखर सम्मेलन भारत की अध्यक्षता में आयोजित हुआ और ये वर्चुअली आयो-, आयोजित हुआ, याद रखिएगा। और ईरान को जो है वो नौवां सदस्य इसमें नौवें सदस्य के रूप में शामिल किया गया और बेलारूस ने अप्लाई भी कर दिया है। यदि इसको भी शामिल कर लिया जाएगा तो कुल दस देश हो जाएंगे। अगला एससीओ शिखर सम्मेलन कहाँ होगा? कजाकिस्तान में, याद रखिएगा। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसकी जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? बीजिंग। 2001 में इसकी स्थापना हुई थी।
अंतर्राष्ट्रीय निर्वाचनों को देख लेते हैं। क्रिस्टोफर लक्सन जो है न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री बनाए गए हैं। यहाँ से अक्सर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, पिछली बार पूछा गया था। राजधानी उसकी वेलिंगटन है। डेनियल नोबोआ इक्वेडोर के नए राष्ट्रपति बनाए गए हैं। इक्वेडोर दक्षिण अमेरिकी देश है। ये इक्वेडोर के सबसे युवा निर्वाचित राष्ट्रपति हैं, याद रखिएगा। कैपिटल इसकी क्वेटो है। श्रेथा थाविसन, थाविसिन जो है दोस्तों थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री बने हैं। वहीं बात करें पराग्वे की, तो पराग्वे की राजधानी है असंसियन, लैंडलॉक्ड देश है। इसके नए रा-, राष्ट्रपति कौन बने हैं? सेंटियागो पेना। सेंटियागो, अब ये मत सोचिएगा कि ये चिली की राजधानी है सेंटियागो तो ये चिली के राष्ट्रपति होंगे, नहीं, ये पराग्वे के राष्ट्रपति बने हैं। चिली की राजधानी है सेंटियागो। पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री दोस्तों, पहले तो राष्ट्रपति देख लेते हैं, आरिफ अलवी हैं, लेकिन वहाँ के जो निवर्तमान प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया और अपनी असेंबली को भंग करा दिया, और अब जो है उनके स्थान पर अनबल उल, अनवर उल हक जो है वो कार्यवाहक प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं। नेपाल में राष्ट्रपति चुनाव हुए हैं तो रामचंद्र पौडेल राष्ट्रपति निर्वाचित हुए हैं। विद्या देवी भंडारी का इन्होंने स्थान ग्रहण किया है, ये तीसरे राष्ट्रपति हैं। राम सहाय जो है वो वहाँ के उपराष्ट्रपति हैं। वियतनाम के नए राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? तो वाइन वैन थुआंग। नाइजीरिया के नए राष्ट्रपति कौन बनाए गए हैं दोस्तों? बोला टिनुबू। नाइजीरिया की राजधानी है अबूजा। वियतनाम की राजधानी है हनोई, ये भी याद रखिएगा। फिर बात करते हैं इक्वेटोरियल गिनी की, तो वहाँ पर प्रधानमंत्री बने हैं कौन? रोका बोटे। ये महिला हैं दोस्तों, ये वहाँ की पहली महिला प्रधानमंत्री हैं, इसलिए याद रखिएगा। इक्वेटोरियल गिनी, गिनी देखिए नाम ही महिला का लग रहा है, ऐसे जोड़ के इसको याद रखिएगा। रोका बोटे, जो महिला है वो कह रही रोको बेटे, ऐसे याद रखिएगा, रोको बेटे। गिनी की महिला कह रही रोको बेटे, मुझे प्रधानमंत्री बनने से रोको, नहीं रोक पाओगे। बांग्लादेश के राष्ट्रपति दोस्तों कौन बने हैं? शहाबुद्दीन चंपू। चंपू याद रखिएगा तो याद रहेगा, चुप्पू छोड़ दीजिएगा। साइप्रस की राजधानी है निकोसिया, ठीक है। निकोसिया साइप्रस एक द्वीपीय देश है, कहाँ है? भूमध्य सागर में। तो जिसके नाम में निकोस लगा हो समझ लीजिएगा वही राष्ट्रपति है। तो निकोस क्रिस्टोडोलाई जो भी है तामझाम छोड़ दीजिएगा, निकोस को याद रखिएगा। राजधानी के नाम पर ही वहाँ के राष्ट्रपति बने हैं। चेक गणराज्य दोस्तों यूरोपीय देश है, इसके नए राष्ट्रपति कौन निर्वाचित हुए हैं? पेट्रे, पेट्रे पावेल। अंतर्राष्ट्रीय आपदाओं को देखते हैं। बिपरजॉय दोस्तों आप सभी को पता है अरब सागर में आया चक्रवात था जिसने गुजरात वगैरह को प्रभावित किया। ये पहला चक्रवात था 2023 का, याद रखिएगा, जून में आया था। इसका नामकरण जो है वो बांग्लादेश ने किया था। बिपरजॉय का मतलब होता है आपदा।
माउंट मेरापी दोस्तों ये ज्वालामुखी है जावा द्वीप पर। जावा कहाँ है? इंडोनेशिया में। वहाँ पर इसमें विस्फोट हुआ। रिंग ऑफ फायर में अवस्थित है। फ्रेडी चक्रवात दोस्तों मेडागास्कर आप सभी जानते होंगे, अफ्रीका के किनारे ये जो लटका हुआ है, बगल में बैठा है मेडागास्कर। मेडागास्कर के तट पर ये आया, उत्पन्न हुआ था ऑस्ट्रेलिया में और ऑस्ट्रेलिया ने ही इसको नाम दिया है फ्रेडी। अब तक के इतिहास में सर्वाधिक दिनों तक रहने वाला चक्रवात था फ्रेडी। तो इस तरह से दोस्तों हम लोगों ने अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम को एकदम चुन चुन के तैयार कर लिया है। तो बढ़िया से वीडियो चलाइएगा, या तो अपनी मैगजीन को आपने यदि हाईलाइट किया हो तो उसको वीडियो चला के खटाखट करिएगा। इससे क्या होगा, कंटिन्यूटी बनी रहेगी, तेज़ी से आप रिवाइज कर लेंगे। बाकी आप उठते बैठते चलते फिरते मोबाइल में पीडीएफ खोल के यही पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दी जाएगी। वहाँ से आप डाउनलोड करके जो है आप अपने मोबाइल में चलते फिरते उठते बैठते देख सकते हैं, ताकि बार बार रिवीजन होता रहे। टेलीग्राम चैनल इसी नाम से सर्च कर लीजिएगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लोगों तक शेयर कर दीजिएगा। बाकी स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, पढ़ाई में व्यस्त रहिए। इसी कामना के साथ आप सबको धन्यवाद।